चलिए नेक्स्ट चार्ट में आ जाइए बाबा, नेक्स्ट चार्ट में आ जाइए। नेक्स्ट चार्ट है ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज का। एवरीवन ओवर हियर, बाबा मजे से देखिए, पूरा जोर लगा के पढ़ना है, जोर लगा के क्वेश्चन आंसर सॉल्व कीजिएगा। 100% एग्जम्पशन आना है, 80 प्लस अपना टारगेट है, इतना मेहनत कर रहे हैं, 80 प्लस आना जरूरी है। ठीक है सर, डन है, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thank, thank you Mamta, Mamta बोल रही है sir nice explanation, thank you Mamta sir. चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज की जब बात करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज पैसेंजर की हो सकती है और गुड्स की भी हो सकती है, या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर हो सकता है या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स हो सकता है। अगर पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन है, पैसेंजर को जब ट्रांसपोर्टेशन करते हैं तो पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन या तो एयर से होगा या रोड से होगा या रेल से होगा, या सर पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन वाटर से भी हो सकता है। सर अगर आप गुड्स ट्रांसपोर्टेशन देखो तो गुड्स ट्रांसपोर्टेशन रोड से भी हो सकता है, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन रेल से भी हो सकता है, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन वाटर से भी हो सकता है, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन एयर से भी हो सकता है। यस सर। अब चलिए पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं। पैसेंजर का अगर आप ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो, चाहे पैसेंजर के पास बैग है चाहे पैसेंजर के पास बैग नहीं है, डजंट मैटर। अगर पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है बाय एयर और एरोप्लेन जो है, एरोप्लेन जा रहा है, so for an example IndiGo airline अगर ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है पैसेंजर का और लेके जा रहा है या लेके आ रहा है, कहां से सर? अगर लेके जा रहा है या लेके आ रहा है कहां से? बागडोगरा, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, असम, नागालैंड एंड सिक्किम। तो उनका जो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस होगा, जो एयरलाइन कंपनीज आपसे ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लेंगी, उन पे जीएसटी नहीं लिया जाएगा। तो सर बेसिकली अगर आप देखोगे B A T, bat, M A N S, Batmans, जब बैटमैन्स जा रहे हो या बैटमैन से आ रहे हो कोई जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि बैटमैन्स फ्लाई फ्री, बैटमैन्स पे कभी कोई जीएसटी नहीं लगेगा। ठीक है सर। उसके बाद आता है रोड ट्रांसपोर्टेशन। रोड ट्रांसपोर्टेशन जो होता है सर, या तो वो स्टेज कैरिएज से किया जाएगा। स्टेज कैरिएज मतलब अरे बाबा बस, जो नॉर्मल पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बस होती है उनको हम बोलते हैं स्टेज कैरिएज, क्योंकि वो स्टेजेस में जाती है, एक बस स्टॉप दूसरे बस स्टॉप। तो सर अगर कोई स्टेज कैरिएज है, लोकल बस है, तो सर वो एग्जेम्प्ट रहेगी अगर वो नॉन एसी है। अगर आप एसी बस में जा रहे हो बेटा, एसी अफोर्ड कर सकते हो तो जीएसटी भी अफोर्ड करो, टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट सर, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज है, कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज क्या होता है? जो कॉन्ट्रैक्ट में होता है। फॉर एन एग्जांपल मैंने अपने घर से एक कैब बुक किया from my home to the airport, one point to another point. जब आप कोई कैरिएज के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हो to go from one point to another point, उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज। अगर कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज नॉन एसी है तो एग्जेम्प्ट रहेगा, एसी है तो टैक्सेबल रहेगा। समझ लीजिए आपने एक रेडियो टैक्सी बुक किया ओला उबर के थ्रू, सर वो हमेशा टैक्सेबल रहेगा, चाहे एसी हो नॉन एसी हो। अगर आपने टूरिज्म के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज लिया है कि सर मेरे को यहां से मनाली लेके जाना, मनाली से लद्दाख लेके जाना और वापस लेके आना, बेटा कॉन्ट्रैक्ट अगर किया है, कॉन्ट्रैक्ट पे अगर कोई कैरेज को लिया है तो जीएसटी आएगा। अगर आप टूर के लिए ले रहे हो तो भी जीएसटी आएगा। चार्टर, हायर, बेटा चार्टर कर सकते हो, हायर कर सकते हो तो जीएसटी भी अफोर्ड कर सकते हो। नेक्स्ट सर उसके बाद आता है अगर कॉन्ट्रैक्ट कैरिएज नहीं, अगर आपने मीटर कैब लिया, मीटर कैब क्या होता है, रास्ते में खड़े हो, हाथ दिखाया, रुक गया कैब, उसको बोलते हैं मीटर कैब, मीटर डाउन आगे चलिए। तो सर मीटर कैब है, ऑटो रिक्शा है, ई रिक्शा है, तो हमेशा एग्जेम्प्ट रहेगा, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद रेल आता है। रेल में अगर आप देखोगे तो मेट्रो है, मोनोरेल, ट्रामवे है। गवर्नमेंट बोलता है monorail, metro rail public convenience की चीजें हैं, उनके लिए हम कोई जीएसटी चार्ज नहीं करेंगे, एग्जेम्प्ट रहेगा। सर रेल में अगर इंडियन रेलवे है, इंडियन रेलवे के नॉन एसी कोच में आप जा रहे हो तो कोई जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा। एसी कोच फर्स्ट क्लास में अगर जा रहे हो बेटा, एसी या फर्स्ट क्लास अगर अफोर्ड कर सकते हो तो गवर्नमेंट का जीएसटी भी दे दो। नेक्स्ट उसके बाद आता है वाटर ट्रांसपोर्टेशन। अगर सी ट्रांसपोर्टेशन होता है, देखिए वाटर ट्रांसपोर्टेशन जब आप देखोगे ना तो वाटर ट्रांसपोर्टेशन या तो इनलैंड वाटरवेज होता है या सी ट्रांसपोर्टेशन होता है कि एक कोस्ट से दूसरे कोस्ट इंडिया का जा रहे हो, सी को यूज कर रहे हो। तो यहां पे अगर वाटर के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर हो रहा है बाय वेसल या by inland waterways, inland waterways मतलब रिवर्स वगैरह का यूज किया जा रहा है, इंडियन रिवर्स वगैरह का यूज किया जा रहा है और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर हो रहा है। गवर्नमेंट बोल रहा है इनलैंड वाटरवेज में तो कोई ट्रैफिक है ही नहीं, पानी से पानी यूज कर रहे हो, रिवर यूज कर रहे हो, कोई बात नहीं, यूज करो, हम कोई जीएसटी चार्ज नहीं करेंगे। इनलैंड वाटरवेज हमेशा एग्जेम्प्ट रहेगा। लेकिन अगर सी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, समझ लीजिए एक कोस्ट से दूसरे कोस्ट जा रहे हो, क्या होता है ना, आप देखोगे समुद्र के किनारे में जो लोग रहते हैं वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए सी को यूज करते हैं। अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है तो गवर्नमेंट ने बोला पब्लिक को हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक्सपेंसिव नहीं करेंगे, वो एग्जेम्प्ट रहेगा। ठीक है सर। अगर टूरिज्म है तो टैक्सेबल है। ट्रांसपोर्टेशन आउटसाइड इंडिया है, इंडिया से क्रूज में जा रहे हो इंडिया के बाहर, तो बेटा टैक्सेबल रहेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। रिंकी बोल रही है एसी एंड फर्स्ट क्लास, अरे एसी या फर्स्ट क्लास है तो हमेशा टैक्सेबल रहेगा। सर एसी और फर्स्ट क्लास दोनों हमेशा टैक्सेबल रहेगा। फर्स्ट क्लास नाम आ गया तो ही टैक्सेबल है, चाहे फर्स्ट क्लास में एसी हो नहीं हो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है गुड्स ट्रांसपोर्टेशन। अगर गुड्स ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है बाय एयर, अगर डोमेस्टिक ट्रांसपोर्टेशन है, डोमेस्टिक मतलब डोमेस्टिक मतलब इंडिया के अंदर अगर गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, बाय एयर हो रहा है, तो हमेशा टैक्सेबल रहेगा। अगर इंटरनेशनल ट्रांसपोर्टेशन है from outside India, from outside India to India, तो ये एग्जेम्प्ट है। From India to outside India अगर एयर ट्रांसपोर्टेशन गुड्स का हो रहा है तो सर वो एग्जेम्प्ट था अप टू थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2021। इस बार का अमेंडमेंट उस एग्जेम्पशन को एक्सटेंड कर दिया है up to thirtieth September 2022। That's all is the amendment. ठीक है, वाटर ट्रांसपोर्टेशन अगर हो रहा है, इनलैंड वाटरवेज को भरपूर यूज करो, इंडियन रिवर्स को यूज करो और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स करो, चाहे पैसेंजर करो, एग्जेम्प्ट रहेगा। लेकिन अगर वाटर ट्रांसपोर्टेशन है जो सी रूट से यूज हो रहा है, सी रूट में याद रखिएगा कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन अगर है, कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है सर? एक कोस्ट से दूसरे कोस्ट में अगर ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो उसको बोलते हैं कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन। कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन हमेशा टैक्सेबल रहेगा, लेकिन अगर कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है रैंडम आइटम का तो एग्जेम्प्ट रहेगा। सर ये रैंडम आइटम क्या होते हैं? रैंडम आइटम ध्यान रखिएगा, अगर कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, relief material, A for agriculture produce, sir newspaper and magazine जो रजिस्टर्ड है, defence and military equipment, organic manure, milk, salt, food grain, flour, pulses and rice, तो हमेशा एग्जेम्पशन रहेगा। Coastal transportation, one coast in India to another coast in India transportation हो रहा है, रैंडम आइटम का तो एग्जेम्प्ट रहेगा, ऑल अदर आइटम टैक्सेबल रहेगा। अब सुनिए, अगर एयर से ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है रैंडम आइटम का तो भी टैक्सेबल रहेगा, क्योंकि मैंने कभी नहीं बोला air transportation of random item is exempt, no. समझ लीजिए रिलीफ मटेरियल जा रहा है, एयर से जा रहा है, टैक्सेबल रहेगा, उसमें कोई एग्जम्पशन नहीं है। एग्जम्पशन तब है जब आप वेसल यूज करके कोस्टल ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद अगर इंटरनेशनल ट्रांसपोर्टेशन है, सी रूट से इंडिया के बाहर से अगर कुछ गुड्स आ रहे हैं from outside India into India, अगर इंडियन शिपिंग कंपनी है तो आपको फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में चार्ज करेगी। फॉरेन शिपिंग कंपनी अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज दे रही है टू इंडिया तो आपको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में बीइंग द इंपोर्टर जीएसटी देना पड़ेगा। अगर इंडिया से आउटसाइड इंडिया ट्रांसपोर्टेशन है, वो एग्जेम्प्ट था अप टू थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2021, अब उस एक्सटेंड, उस एग्जम्पशन को एक्सटेंड कर दिया गया है अप टू थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2022। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। रेल ट्रांसपोर्टेशन हमेशा टैक्सेबल है, रेल के थ्रू अगर ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है हमेशा टैक्सेबल है, लेकिन रेलवे के लिए इन्होंने बोल दिया अगर रैंडम आइटम है, relief material, agricultural produce, sir newspaper and magazine which are registered, D for defence and military equipment, O for organic manure, milk, salt, food grain, pulses etcetera, तो सर वो एग्जेम्प्ट रहेगा, उस पर कोई जीएसटी नहीं आएगा। प्लस रेलवे के थ्रू अगर रेलवे इक्विपमेंट या रेलवे मटेरियल भी ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं तो उस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब अगर रोड ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, एवरीवन रोड ट्रांसपोर्टेशन अगर हो रहा है, रोड ट्रांसपोर्टेशन किसका हो रहा है सर? रोड ट्रांसपोर्टेशन में बहुत सारे टाइप के रोड ट्रांसपोर्टेशन होते हैं।
आपको ध्यान रखना है, अगर रोड ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, बेसिकली कोरियर है समझ लीजिए, कोरियर हमेशा टैक्सेबल रहेगा। अगर रोड के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है इंडिविजुअल ट्रक वाला, जो जीटीए नहीं है, इंडिविजुअल ट्रक वाला है, या सर कोई टेम्पो ऑपरेटर है, या कार्ट है, या बुलक कार्ट के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, बेटा याद रखिएगा उसमें हमेशा एग्जम्पशन है, कोई जीएसटी नहीं आएगा। आप गए एक रेफ्रिजरेटर लेने, रेफ्रिजरेटर उठाया, उठा के एक ट्रक में डाला, वो ट्रक वाले ने घर पे छोड़ दिया, आपने उसको 500 रुपए दे दिए, कोई जीएसटी नहीं आएगा, एग्जेम्प्ट है क्योंकि वो एक इंडिविजुअल ट्रक वाला है। जीटीए के केस में अब सुनिए, अगर जीटीए है, जीटीए कौन होता है? जो कंसाइनमेंट नोट देता है, उसके लिए हमेशा टैक्सेबल रहेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, अगर जीटीए, जीटीए है और जीटीए सर्विसेज दे रहा है किसको? अनरजिस्टर्ड पर्सन को या अनरजिस्टर्ड कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को, उस केस में तो एनीवेज एग्जम्पशन है। लेकिन अगर जीटीए सर्विसेज दे रहा है अनरजिस्टर्ड पर्सन को, और अनरजिस्टर्ड पर्सन कौन है? Factory which is registered under Factories Act, body corporate which is registered under Body Corporate Act, society which is registered under Societies Act, cooperative society, partnership firm चाहे रजिस्टर्ड अंडर पार्टनरशिप एक्ट हो, चाहे not registered under Partnership Act हो, चाहे एसोसिएशन ऑफ पर्सन हो। सर अगर एक रजिस्टर्ड पर्सन है या रजिस्टर्ड कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है तो इस केस में रिवर्स चार्ज आता है 5%, फॉरवर्ड चार्ज 12%। यस सर, याद है हमें। लेकिन अगर registered person department of central government, state government, local authority है जो रजिस्टर्ड है, टीडीएस डिडक्टर है, तो एग्जेम्प्ट रहेगा। यस सर, पॉइंट क्लियर है। याद रखिएगा अगर जीटीए ट्रांसपोर्ट कर रहा है किसको? रैंडम आइटम को, relief material, agriculture produce, sir magazines and newspaper, D for defence and military equipment, O for organic manure, milk, salt, food grain, pulses, flour etcetera, तो सर जीटीए के केस में भी वो एग्जेम्प्ट रहेगा। और एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपने जीटीए के लिए ट्रांसपोर्टेशन किया जीटीए के थ्रू अदर गुड्स का, समझ लीजिए मैंने अपने कोई भी गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन किया और जीटीए ने मेरे से चार्ज किया फुल ट्रक के लिए अप टू 1500 रुपीज, तो कोई जीएसटी चार्ज नहीं करेगा जीटीए। समझ लीजिए एक जीटीए है, वो तीन लोगों का सामान लेके जा रहा है मेरे से, समझ लीजिए तीन कंजाइनीज के लिए सामान लेके जा रहा है, पर कंजाइनी उसने अप टू 750 अगर चार्ज किया है सिंगल कंजाइनी के लिए, तो सर अगर अप टू 750 चार्ज किया है तो भी जीएसटी चार्ज नहीं करेगा। फुल ट्रक के लिए अगर 1500 चार्ज किया तो भी जीएसटी नहीं लेगा। पर कंजाइनी अगर अप टू 750 लिया है तो भी जीएसटी नहीं लगेगा फॉर ऑल अदर गुड्स। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा एक एंट्री है, एंट्री नंबर 19 सी, ये क्या बोलता है? ये जो NSIL, New Space India Limited, Antariksh Limited, ये लोग क्या करते हैं? सैटेलाइट्स को इंडिया के बाहर भेजते हैं, स्पेस में भेजते हैं। सैटेलाइट जो ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज है उस पर कोई जीएसटी नहीं आएगा। Satellite launch services by ISRO, Antariksh, New Space India Limited exempt रहेगा। लेकिन यहां एक ध्यान रखिएगा, मैं एक पॉइंट बोल देता हूं, एडिशनल पॉइंट, इंडियन कस्टमर्स को अगर दोगे तो एग्जेम्प्ट रहेगा, इंटरनेशनल कस्टमर्स को अगर दोगे तो इवन दो एग्जेम्प्ट है, लेकिन आप जीरो रेटेड सप्लाई का बेनिफिट ले सकते हो, क्योंकि supplier is in India, Antariksh Limited India में है, recipient is outside India, प्लेन जा रहा है इंडिया के बाहर स्पेस में, अगर आपको फॉरेन कन्वर्टिबल करेंसी मिल गया, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस का बेनिफिट ले लीजिएगा, क्योंकि एग्जेम्प्ट सर्विस भी एक्सपोर्ट हो सकती है, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस के बेनिफिट आप ले सकते हो। यस सर, पॉइंट ध्यान रखिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, ट्रांसपोर्टेशन में दो एग्जाम, दो अमेंडमेंट थी, एक अमेंडमेंट मैंने पढ़ा दी, दूसरी अमेंडमेंट मैंने पढ़ा दी। अब एक और अमेंडमेंट है, एक अमेंडमेंट है मतलब एक एंट्री नंबर 61 ए इंसर्ट कर दिया गया है। सर ये एंट्री नंबर 61 ए क्या बोलता है? एंट्री नंबर 61 ए बोलता है अगर नेशनल परमिट दिया गया टू गुड्स कैरियर्स, बाबा ये ट्रक वगैरह होते हैं ना, ये ट्रक के ऊपर आपने देखा होगा नेशनल परमिट लिखा हुआ है। अगर नेशनल परमिट दिया है किसी स्टेट गवर्नमेंट ने to operate throughout India और to operate in contiguous states. Sir ये कंटीजियस स्टेट्स क्या होते हैं? समझ लीजिए ये असम है, असम के आजू बाजू आप देखोगे मेघालय है सर, नागालैंड है सर, आप देखोगे मणिपुर है, आप देखोगे मिजोरम है। यस, ये जो स्टेट्स है जो कॉमन बाउंड्री असम के साथ शेयर करते हैं, इनको बोलते हैं कंटीजियस स्टेट्स। अब असम गवर्नमेंट अगर एक ट्रक वाले को लाइसेंस देती है कि वो ट्रक वाला कंटीजियस स्टेट्स में भी जा सकता है, तो उस लाइसेंस के लिए जो फीस ली जाएगी वो भी एग्जेम्प्ट रहेगी, चाहे ऑल इंडिया नेशनल परमिट दे, चाहे बॉर्डर स्टेट्स में जाने के लिए, कंटीजियस स्टेट्स में जाने के लिए लाइसेंस दे, दोनों लाइसेंस के लिए जो भी चार्जेस लिए जाएंगे वो एग्जेम्प्ट रहेंगे। यही बोला गया है granting national permit to goods carriers to operate throughout India और इन कंटीजियस स्टेट्स, जब भी परमिट वगैरह इश्यू किए जाएंगे फॉर गुड्स कैरिएज, ध्यान रखिएगा गुड्स कैरिएज के लिए, तो उस पर कोई भी जीएसटी चार्ज नहीं किया जाएगा। यहां हमारा transportation services related chart close होता है। क्विकली हेड्स अप दीजिए, do hit the like button अगर आपको मजा आ रहा है। यस सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा ट्रांसपोर्टेशन रिलेटेड चार्ट यहां क्लोज होता है।